स्वागत है आपका Funky Facts में। क्या आप डायबिटीज़ कंट्रोल करना चाहते हैं या फिर डायबिटीज़ मुक्त जीवन जीना चाहते हैं? तो आपका जवाब होगा डायबिटीज़ मुक्त जीवन जीना चाहते हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम आपको 9 ऐसे प्राकृतिक रहस्य बताएंगे जिससे आप डायबिटीज़ फ्री जीवन जी सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो को बड़े ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये सीधे आपके हेल्थ से जुड़ा हुआ प्रश्न है। आज इस वीडियो में हम आपको ऐसे 9 रहस्य बताएंगे जो आपके समग्र स्वास्थ्य को बढ़ाकर डायबिटीज़ से आपको दूर रखेंगे। इसमें नंबर 1 है, धूप में जरूर बैठें। जी हाँ दोस्तों, जब आप धूप में 20 से 25 मिनट बैठते हैं तो यह आपके हृदय और रक्त के स्वास्थ्य में बड़ा बदलाव लाता है। अध्ययनों से पता चलता है कि भोजन के अलावा सूर्य प्रकाश शरीर के स्वास्थ्य को बढ़ाने और शुगर संतुलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, क्योंकि सूर्य की रोशनी से शरीर विटामिन डी बनाता है जो कि महत्वपूर्ण कार्य को हमारे शरीर में अंजाम देता है। विटामिन डी कोशिकीय स्तर पर सूजन को कम करता है। यह ब्लड प्लेटलेट्स के स्वास्थ्य को बढ़ाता है। जिनके शरीर में विटामिन डी की कमी होती है उन्हें डायबिटीज़ और हृदय रोगों का खतरा बढ़ जाता है। सूर्य की रोशनी से हमारे मेलाटोनिन सिस्टम के कार्य में सुधार आता है जो इंसुलिन के उत्पादन को बढ़ावा देता है, जिससे ब्लड शुगर प्राकृतिक तरीके से कम होता है। अतः धूप में जरूर बैठें। नंबर 2, पेट की चर्बी कम करें। हेल्दी वजन रखना डायबिटीज़ में काफ़ी ज़रूरी होता है। खासकर बढ़ा हुआ पेट आपके शुगर लेवल को भी बढ़ाता है। पेट की चर्बी इंसुलिन रेजिस्टेंस को बढ़ावा देता है, जिससे ब्लड का शुगर लेवल बढ़ने लगता है। यदि आप अपने बढ़े हुए पेट को कम कर लेते हैं तो आपका ब्लड शुगर लेवल भी कम होने लगता है। इसके लिए रात में 7 बजे के बाद कुछ भी सेवन ना करें और ज़्यादा पानी पीते रहें एवं नियमित व्यायाम करते रहें। नंबर 3, ज़्यादा मैग्नीशियम से भरे आहार का सेवन करें। जी हाँ दोस्तों, मैग्नीशियम एक मिनरल्स है जिसका सीधा संबंध ब्लड शुगर कम करने से जुड़ा है। जब मैग्नीशियम से भरे आहार को अपने डाइट में आप शामिल करते हैं तो आप देखेंगे आपका ब्लड शुगर लेवल अपने आप कम होने लगेगा। इसके लिए nuts and seeds, beans, leafy greens, fatty fats, chia seeds, pumpkin seeds आदि को जरूर शामिल करें।
नंबर फोर, रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट को कम करें। रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स और Diabetes का सीधा संबंध जुड़ा हुआ है। यदि आप अपने आहार में रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट को हटा देते हैं तो आपका ब्लड शुगर लेवल कम होना प्रारंभ हो जाता है। कार्बोहाइड्रेट कई पदार्थों में पाया जाता है, परंतु रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट Diabetes के लिए काफ़ी गंभीर समस्या पैदा करता है। इसके लिए आप अपने डाइट से white bread, white rice, candy, soda, processed food और पास्ता जैसे आहार को हटा दें, क्योंकि ये तेज़ी से ब्लड शुगर को बढ़ाते हैं। इसके स्थान पर आप हेल्दी कार्बोहाइड्रेट को अपने डाइट में शामिल करें और वो है हमारा पांचवा प्राकृतिक रहस्य। Number five, eat whole foods. देर आए मगर दुरुस्त आए, ये कहावत तो आपने सुनी होगी। इसलिए होल फूड का खाना समग्र स्वास्थ्य की चाबी है। होल फूड दवाइयों की तरह कार्य करता है, क्योंकि इनमें महत्वपूर्ण एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन्स, मिनरल्स और ढेर सारा फाइबर पाया जाता है और ऐसे में कई रोगों से आपको दूर रखता है। इसके लिए ताज़े फल, ड्राई फ्रूट्स, बीन्स और लेग्यूम, हरी पत्तेदार सब्जियां आदि को शामिल करें, क्योंकि whole food added sugar, refined carb और हानिकारक केमिकल से मुक्त होते हैं। इसके लिए आप विभिन्न रंगों के होल फूड को अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें और अपना ब्लड शुगर लेवल आराम से आप कम कर सकते हैं। नंबर सिक्स, ज़्यादा पानी पीते रहें। जब आप पानी ज़्यादा पीते हैं तो आपका ब्लड का एक्स्ट्रा शुगर यूरिन के माध्यम से बाहर निकल जाता है। शरीर में पानी की पर्याप्त मात्रा से रक्त संचार बेहतर होता है। क्योंकि पानी जीरो कैलोरी ड्रिंक्स है, इसलिए ब्लड को पतला करता है, जिससे किडनी को शरीर से विषैले पदार्थ निकालने में मदद मिलती है। इसके लिए आप नींबू पानी का सेवन जरूर करें। इससे आपको खाना खाने के बाद वाले शुगर स्पाइक को रोकने में मदद करेगी। साथ ही नींबू पानी आपके शरीर के पीएच लेवल को संतुलित रखेगा, पाचन दुरुस्त करेगा, इम्यून सिस्टम को भी मजबूत बनाएगा। नंबर सेवन, अच्छी गहरी नींद लें। नींद आपके क्वालिटी, आपके ब्लड शुगर की मात्रा को निर्धारित करती है। जब आप अच्छी नींद लेते हैं तो आपका ब्लड शुगर लेवल अपने आप कम होने लगता है।
नींद की क्वालिटी आपके ब्लड शुगर की मात्रा को निर्धारित करती है। नींद की मात्रा और गुणवत्ता का डायबिटीज़ के जोखिम पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालता है। जब आप कम सोते हैं तो कॉर्टिसोल हार्मोन बढ़ने लगता है, जो ब्लड शुगर की मात्रा को बढ़ाने लगता है। इसलिए सात से आठ घंटे की नींद जरूर लें। इसके लिए शाम सात बजे के बाद कुछ भी सेवन न करें। रात में चाय और कॉफ़ी का सेवन न करें। मोबाइल फ़ोन, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का उपयोग रात में कम करें। नंबर एट, अपने तनाव को कम करें। तनाव को जब आप कम करते हैं तो आपका शरीर रिलैक्स होता है और ब्लड शुगर कम होने लगता है। जब आप ज़्यादा तनाव में होते हैं तो आपका शरीर एड्रेनलिन और कॉर्टिसोल हार्मोन का उत्पादन प्रारंभ कर देता है। ये हार्मोन ब्लड शुगर लेवल को बढ़ाने लगते हैं। फिर आपका ब्लड प्रेशर भी बढ़ता है और कई प्रकार की समस्याएं पैदा होने लगती है। अतः अपने तनाव को कंट्रोल करें। Last but not the least, number nine, व्यायाम जरूर करें। व्यायाम ब्लड शुगर कम करने की सबसे अच्छी चाबी है। जब आप व्यायाम करते हैं तो आपके शरीर की पेशियां ग्लूकोज को ऊर्जा के रूप में उपयोग करना प्रारंभ कर देती हैं, जिससे ब्लड का अतिरिक्त शुगर कोशिकाओं में बिना इंसुलिन के जाने लगता है और आपका ब्लड शुगर लेवल कम होने लगता है। अतः इन उपायों को अपनाकर अपना ब्लड शुगर कंट्रोल में रखें एवं ऐसी ही जानकारी प्राप्त करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, यूट्यूब के बेल आइकन को क्लिक कीजिए। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे नए फैक्ट्स के साथ Funky Facts में।